हेलो केट्स, वेलकम टू आवर चैनल, आज मैं आपके साथ सेर करूँगी एक आसान सा ट्रिक, जिससे कि आपके लिए हो जाएगा 9 और 19 का टेवल लिखना बहुत ही आसान, तो जानना चाहोगे, तो इसके लिए देखना पड़ेगा आपको ये वीडियो, तो चलिए शुरू करते हैं, आईए सबसे पहले हम लिखेंगे 9 का टेवल, इसमें क्या करेंगे, आगे 1 माइनस करते जाएंगे, और पीछे 1 का टेवल लिखतेंगे, एक इसमें 1 एड करते हुए, ये बहुत ही आसान सा ट्रिक है, तो आप अपने बच्चे को जरूर समझाईए, उसके लिए बहुत ही आसान हो जाएगा 9 का टेवल लिखना, और वो कभी नहीं बूल पाएंगे, वो जिन्द की वरियाद रखेंगे, मगर ट्रिक तो लिखने के टाइम काम आता है, और जब बच्चे से कोई पुछता है, 9 2 जा क्या होता है, 9 3 जा क्या होता है, तो बच्चे चुप हो कि वो जवाब दे सके, यह बहुत ही सिंपल तरीका है, 9 में हम क्या करेंगे, आगे 1 माइनस करते जाएंगे, और पीछे 1 एड करते जाएंगे, इस तरह से, अब देखा कितना आसान है 9 का टेवल लिखना, यह ट्रिक जरूर समझाईए, और बच्चे को याद करवाईए, 9 क टेवल लिखना है, बहुत ही आसान है, तो आईए, अब हम लिखते हैं, 19 का टेवल, वो भी बहुत ही आसान हो जाता है, इस ट्रिक के माध्यम से, तो इसमें हमें क्या करना है, 9 की तरह ही, इसमें भी आगे 1 माइनस करते जाना है, और पीछे 2 एड करते जाना है, तो 9 माइन तू एड़ करते जाएंगे तो यह ट्रिक बहुत ही आसान है तो यह आप अपने बच्चे को समझाईए और बच्चे को टेवल आसानी से याद करवा पाएंगे और वो कभी नहीं भूल पाएंगे इस ट्रिक से 19 का टेवल बहुत ही आसान हो जाता है लिखना में बीचे हमें 2 एड़ करते जाना है और आगे 1 माइनस करते जाना है 13 प्लस 2 हो जाएगा 15 और 3 माइनस 1 हो जाएगा 2 2 माइनस 1 हो जाएगा 1 और 15 प्लस 2 हो जाएगा 17 1 माइनस 1 हो जाएगा 0 और 17 प्लस 2 हो जाएगा 19 तो देखा आपने कितना आसान है 19 का टेवल लिखना अगर ये वीडियो थोड़ा भी helpful लगा हो तो इसे like, share and comment करें ऐसे useful वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को subscribe जरूर कीजिए तब तक के लिए बच्चों खूब बढ़ो, खूब बढ़ो, thank you